दुनिया भर के देश अपने इतिहास को बचाए रखने की कोशिश में लगे हुए हैं। वहीं पश्चिम बंगाल की सरकार ऐतिहासिक ट्राम को ही खत्म करने में लगी हुई है। जिस तरह से ट्रैफिक को बेहतर बनाने के नाम पर कोलकाता में धड़ाधड़ ट्राम की रूटों को बंद किया जा रहा है, उसे देखकर ये महसूस हो रहा है कि आने वाले दिनों में ट्राम सिर्फ इतिहास के पन्नों में ही रह जाएगा। एक वक्त था जब देश के कई शहरों में ट्राम चला करते थे, लेकिन अब ट्राम का सफर सिर्फ कोलकाता में ही रह गया है। कोलकाता ट्रामवे एशिया की सबसे पुरानी ट्राम सर्विस है, जिसके सफर की शुरुआत 1902 में हुई थी। एक वक्त था जब कोलकाता में ट्राम ही पब्लिक ट्रांसपोर्ट का सबसे अहम जरिया था। बड़ों से लेकर बच्चों तक की ये पसंदीदा सवारी थी। देश के दूसरे इलाकों या विदेशों से आने वाले लोगों के लिए भी ट्राम की सवारी के बगैर कोलकाता का सफर अधूरा माना जाता था। लेकिन अब ट्राम को किसी की बुरी नजर लग गई है। लेफ्ट फ्रंट सरकार के वक्त से ही ट्राम को धीरे धीरे साइड किया जाने लगा था, लेकिन ममता बनर्जी के दौर में तो जैसे ट्राम को बंद करने की होड़ लग गई है। ले देकर अब कुछ ही रूट पर ट्राम चल रही है, उसे भी बंद करने की कोशिश की जा रही है। कोलकाता पुलिस ने ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट को एक लेटर लिखकर शहर से गैर ज़रूरी ट्राम लाइनों को हटाने के लिए कहा है। पुलिस का कहना है कि ट्राम लाइन की वजह से रोड एक्सीडेंट बढ़ रहे हैं और ट्रैफिक की रफ्तार धीमी हो रही है। पुलिस के मुताबिक ट्राम लाइन के चलते ट्रैफिक जाम होता है। कोलकाता पुलिस ने ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट को शहर की उन सड़कों की एक लिस्ट भी दी है जिन सड़कों से ट्राम लाइन को हटाने के लिए कहा गया है। ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के मुताबिक कोलकाता पुलिस की तरफ से भेजे गए लेटर में जिन सड़कों से ट्राम लाइन को हटाने के लिए कहा गया है, उन सड़कों से ट्राम लाइन हटाने पर ट्राम के तीन और रूट बंद हो जाएंगे। कोलकाता की विरासत का पहिया थम जाएगा। हालांकि ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर स्नेहाशीष चक्रवर्ती ने भरोसा दिलाया है कि कोलकाता से किसी भी तरह से ट्राम को पूरी तरह बंद नहीं किया जाएगा। उनका कहना है कि जिन ट्राम लाइन का इस्तेमाल नहीं हो रहा है या जिस रूट पर आने वाले दिनों में ट्राम सर्विस दोबारा शुरू नहीं की जाएगी, उन सड़कों से ट्राम लाइन को हटा लिया जाएगा। ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ऐतिहासिक ट्राम को बचाने के लिए सिर्फ दो रूट पर ही ट्राम चलाने पर जोर दे रहा है। ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट सिर्फ खिदिरपुर धर्मतल्ला और धर्मतल्ला नोनापुकुर रूट पर ही ट्राम चलाना चाहता है। इनमें से भी खिदिरपुर धर्मतल्ला रूट पर ट्राम सर्विस आमफान तूफान के बाद से ही बंद है। इस साल कोलकाता में ट्राम सर्विस के 150 साल पूरे हो गए हैं। ट्राम लवर्स इस यादगार मौके पर जश्न मनाने के बजाय चिंता में पड़े हुए हैं, क्योंकि ट्रांसपोर्ट मंत्री ट्राम को पूरी तरह बंद नहीं करने का वादा तो कर रहे हैं, लेकिन पिछले कुछ सालों में जिस तरह से शहर के ज़्यादातर ट्राम रूट को बंद किया गया है, उसे देखकर कोलकाता के लोग उनकी बातों पर पूरी तरह भरोसा करने के लिए तैयार नहीं हैं। अब ले देकर अदालत का ही भरोसा है, क्योंकि कलकत्ता हाईकोर्ट ने ट्राम को बचाने का आदेश दिया है। मजे की बात यह है कि पॉल्यूशन के नाम पर सरकार गाड़ियों पर हजारों रुपयों का जुर्माना लगाती है। गाड़ियों से होने वाले पॉल्यूशन को रोकने के लिए सरकार तरह-तरह के उपाय कर रही है, लेकिन जिस ट्राम से ना तो किसी तरह का धुआं निकलता है और ना ही किसी तरह का पॉल्यूशन होता है, उसे ही सरकार बंद करने में लगी हुई है।